ओके, हेलो चैटर्स, माइनेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रसल चैटर्स इस वीडियो को बिलको लाज सक और गाईस बिना किसी देरी के हम लोग सबसे पहले शुरुआत करते हैं सेथ रॉलिंस और स्टोन कोल्ड स्टीव वास्टन के मैश से तो डिबल डोली ऑन फॉक्स जोगे एक टुटर काउंट है काफ़े जाद से में पॉपलर चल रहा है अपने टूइट के चलते तो गाईस उन्होंने यहाँ पर एक टूइट किया जहां उन्होंने लिगा सेथ रॉलिंस ने रिपलाइ किया और उन्होंने लिगा कि मेनिया एंट फार अवे मतलब रैसल मेनिया अब जादा दूर भी नहीं तो एक तरीके से यहाँ पर सेथ रॉलिंस यह कहना चाह रहे है कि वह स्टोन कोल्ड के सांब मैच रसल करना चाहेंगे अगर वो फिर से डेबल लोबली कमपनी में वापस आते हैं मैच रसल करने के लिए अब वैसे देखा जाए तो स्टोन कोल्ड किसी के भी सांथ मैच रसल करने आए फैंस तो कुछ होई जाएंगे और वैसे भी अगर इस समय डेबल लोबली के टॉप स्टार्स की बात हो तो उसमें Seth Rollins का नाम है तो डेफिनेटली मुझे भी लगता है कि ये मैच देखने के लिए फैंस एक्साइटेड होंगे इंटरस्टेड होंगे लेकिन कोशन यहाँ पर ही है कि क्या स्टोन कोल्ड सच में डेबल लोबली में वापस आएंगे अगली स्टोरी के तरफ बढ़ते यहाँ पर जॉन सिना अपनी गल्फरेंड के साथ हैं अब यहाँ पर ज्यादा खुछ खास बताने के लिए हैं लेकिन क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग कॉमेंट करते हो कि यार जॉन सिना के बारे में कुछ बता वो क्या कर रहे हैं किस समय कहां पर है तो इस समय में से वरना आपको पता है कि अगर केक खाने की बात भी हो तो पहरे जॉन सिना डबल लोली में आ जाते थे लेकिन अब वह चीज पहले से काफी जादा बदल चुकी है अगली सोरी की तरह बढ़ते हैं और गाइस यह जूड़ी है केन वेलेसकेस प्रो रेस्लिंग में पहली अ जो भी आप बोलना चाहते हैं और गैस केन वेलेसकेस ने यहाँ पर रिवील किया कि अभी उनको एक और अपीरेंस वहाँ पर जाकर करनी है और क्योंकि यह डिबल लोली के सांथ पना कॉंट्रेक्ट साइन कर चुके हैं लेकिन स्टिल डिबल लोली उन्हें अलाव कर रही ह एक और वहाँ पर अपीरेंस देने के लिए और उनकी एक कमिट्मेंट ट्रिपल ए शो के सांथ बागी है तो ऐसे मैं आप लोग एक्सपर कर सकते हूं कि हमें केन वेलेसकेस वहाँ पर भी जाकर एक बार कंपीट करते हुए दिखाये देंगे वैसे मुझे लगता है कि ट्र स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं और जी जूड़ी है शेमस से अब शेमस के बार में आप लोग काफे सारी कुश्चन से मैंने भी आप से कहा था कि पॉसिवली वापस आते हुए दिखाये दे सकते हैं लेकिन अभी यहां पर यह चीज़ के रिटन को इतना जब डिले किया रह क्योंकि डेफिनेटल यहां पर हो सकता है डिबल अबली के शेमस के काफी बड़े प्लाइंस हो और हमें पता है कि डिबल अबली ने पास्ट में शेमस को कितनी बड़ी बड़ी स्टोरान के अंदर बुक किया है तो डेफिनेटल यहां पर हमें कुछ शेमस के लिए बड़े बना दीगा है SmackDown Live का Executive Director तो गाइज इसके बारे में रिसेंट एक ट्विट आया 83 वीक्स की तरफ से और गाइज यहाँ पर उन्होंने बताया कि there are fire t-shirt available at ericbishop.com और गाइज इस पर किसी और ने बलकि reply किया CM Punk ने और उन्होंने लिखा wedding day और ने अब इसका क्या मतलब है इसका मतलब यहाँ पर यहाँ पर यह कि अपने जो WWE से CM Punk को fire किया गया था वो इस चीज से यहाँ पर इसे compare करके देख रहे हैं क्योंकि जिस दिन CM Punk की शादी थी AJLE के साथ उसी दिन WWE के papers उनके पास आते हैं क्योंकि उनका contract जो है वो terminate कर दिये गया है और वो WWE सोच चुके fire इसके लवा guys यहाँ पर जो लोगों भी आप लोग देखोंगे FedEx आपको पता है और जो delivery वाली चीज आपको पता rumors हैं अभी हाल फिलाल में तो इसके बार में जाद कोई अपडेट नहीं है लेकिन जितने भी कुछ आया हुआ है वह ने आपको अल्रीडी चैनल के उपर बताया हुआ है तो फिर हमें उस मुमेंट का वेट करना होगा जिए CM Punkah में WWE Backstage Show में देखने को मिलेंगे अगर उन्होंने अल्रीडी Fox के साथ एक डील साइन कर लिया जिसके चांसे काफी जादा लग रहे है और गाई इससे पहले कि आप लोग इस वीडियो को छोड़ो प्लीस लाक किए बना कहीं में जाना Seth Rollins vs Stone Cold के मैस के बारे में आप क्या क्या thoughts है John Cena के बारे में आप लोग क्या कहने चाहेंगे इसके लाव आप लोग कर सकते हैं चैनल को subscribe और notification bell को on तकि आपको मारे चैनल पर इसी तरह से pro wrestling से जुड़ी सारी बात जानने को मिलती रहें See you guys in my next video